हवा में फाइरिंग की उन्होंने और उसके बाद वहाँ से वो निकले हैं definitely हम जल्दी ही उनको पकड़ेंगे अभी हम फाइरिंग के हिसाब से registration और investigation पर रहें अभी नेता सल्मान खान के घर पर सुबह दो अज्यात लोगों ने फाइरिंग की जो हवा में फाइरिंग की उन्होंने और उसके बाद वहाँ से वो निकले हैं तो उसके basis पे हमारा investigation चालू है उसमें हमें fire registration का process चालू है बहुत सारे teams उसमें बनाई गई है और हर एंगल से investigation कर रहे हैं definitely हम जल्दी ही उनको पकड़ेंगे इसके हिसाब से हमारा investigation चल रहा है सर कितने team बनाई गई है और कौन-कौन से team जाच कर रहे हैं इस पूरे मामले की हमारी 15 से जादा team बनी हुई है और physically, technically हर एंगल से हम इसका investigation कर रहे हैं सर इसमें और कोई एंगल अब तक प्राइमरी डेटा सामने आया या प्राइमरी जानकारी सामने ही कि कौन इसके पीछे कौन हो सकता है नहीं ऐसे यह भी कोई जानकारी नहीं है अभी हम फाइरिंग के हिसाब से registration और investigation कर रहा है सल्मान खान की security को लेकर क्या update है पहले तो उनको security दी गई थी लेकिन क्या अब बढ़ाई गई है वापस से कोई भी कि दिनों में कुछ सल्मान खान को कुछ धंकी आई थी या कोच उनकी तरफ से complain की गई थी वापस से पुलिस में जैसे पिछले कुछ दिनों में देखा गया था जी नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है अभी ऐसा कोई भी इंफार्मिशन हमारे पास अभी हाल फिलेल का रिकॉर्ड पर नहीं है बिल्कुल तो 15 से जाधा टीमें पुलिस की तरफ से बनाई गई है और यूद दस्तर पर इस मामले की जाच पुंबई पुलिस द्वारा की जा रही है क्यामरामन गवरों के साथ